नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं टेक अन्बॉक्सिंग और आज की इस वीडियो में हम अन्बॉक्स करने वाले सामसंग गैलेक्सी M सीरीज का न्यूली लॉंच डिवाइस जो है सामसंग गैलेक्सी M42 5G और यह रहा उसका रीटल पैकेजिंग यह सामसंग का एक बजेट 5G डिवाइस है जो उन्होंने M सीरीज में लॉंच किया है प्लस इस फोन में आपको स्नाप ड्राइगन का 750G प्रोसेसर देखने मलता है और फर्स टाइम M सीरीज में यहाँ पर सामसंग गैलेक्सी पे का भी ऑप्शन इस फोन में उन्होंने अड़ किया है यहाँ पर जादा बाते नहीं करते हैं सबसे पहले हम करते है इसकी अन्बॉक्सिंग यहाँ पर बॉक्स के आगए कि तरफ आपको सामसंग गैलेक्सी M 42 5G की बैजिंग दीए यहाँ पर वो एक्चूल फोन आपको देखने मलता है और जैसे हम स्नाप्स करते हैं यहाँ पर आपको सामसंग गैलेक्सी M42 देखने मलता है तो इसके उपर का जो plastic wrap है उसे हम remove करते है और यहाँ पर काफी बड़िया color आपको देखने मलता है तो इसे फिलाल हम रखते साइड में उसी के साथ 15 watts का fast charging power brick भी उन्होंने यहाँ पर include किया है और उसी के साथ आपको देखने मलते है उसकी type C charging cable और यहाँ पर दूसरे compartment में उ उसी के साथ उन्होंने prism dot black color इसमें provide किया है जो यहाँ पर आपको काफी बढ़िया texturized finish प्रोवाइड करता है उसी के साथ जो back panel है वो completely glossy finish में आपको देखने मलता है and बढ़ते इसके ports की तरफ तो नीची की तरफ आपको एक speaker देखने मलता है mic provide किया है type C port 3.5 mm का jack left hand side पर आपको sim tool देखने मलता है जिसमें आप insert कर सकते हो दो sim card और एक memory card ऊपर की तरफ एक secondary noise cancellation mic right hand side पर यहाँ पर volume up, volume down और power button उन्होंने provide किया है so guys overall काफी अच्छी build यहाँ पर आपको देखने मलते है फिर हम बढ़ते है इसके display की तरफ तो यहाँ पर आपको 6.6 inch का HD plus S AMOLED display उ आपको इसका display visible होने वाला है so guys overall काफी decent display आपको देखने मलते है हलां कि full HD display provide किया होता तो बढ़िया होता था and उसी के साथ हम बढ़ते है इसके processor की तरफ तो यहाँ पर आपको snapdragon का 750G processor उन्होंने provide किया है जो यहाँ पर 8 nanometer technology पे based है और guys यह एक 5G phone है और इसके अंदर internal storage और यहाँ पे UFS 2.1 storage उन्होंने provide किया है out of the box यहाँ पे आपको Android 11 देखने मलते है उसी के साथ One UI 3.1 उन्होंने provide किया है so यहाँ पे जो Samsung का One UI काफी बढ़िया तरीगे से work करता है हलां कि यहाँ पे आपको कई सारे pre-install applications भी इसमें देखने मिलते है जैसे आप देख सकत हो फिर गाइस हम बढ़ते हैं इसके gaming की तरफ तो सबसे पहले यहाँ पे हमने PUBG game इसमें खेला और यहाँ पे हमने settings रखी थी smooth में ultra यहाँ पे आपको extreme settings देखने नहीं मिलती है और आप देख सकते हो यहाँ पे max fps जो हमें मिल रहा था वो था 40 fps और यहाँ पे frame rate fluctuate हो रहा थ और on an average constant पे 35-40 fps के बीच में यहाँ पे game चल रहा था so guys PUBG आप maximum 40 fps में यहाँ पे खेल सकते हो अगर आपको इसमें 60 fps में खेलना है तो आप एक config file download करके भी इसमें 60 fps में खेल सकते हो और उसी के साथ हमने यहाँ पे call of duty game भी खेला था और call of duty game पे यहाँ पे हमने settings को high पे बीच में और guys call of duty game भी जो है काफी बढ़िया तरीके से इसमें work कर रहा था और guys call of duty game जो है काफी बढ़िया तरीके से optimized है so यहाँ पे आपको maximum 60 fps का gameplay देखने मिलने वाला है and guys never the least यहाँ पे हमने benchmark भी इसमें किया तो N2 2 benchmark में हमें 234,000 का score यहाँ पे मिल रहा था और फिर ह benchmarks course यहाँ पे आपको काफी decent इस phone में देखने मिलते है and guys उसी के साथ हम बढ़ते है इसके camera की तरफ तो यहाँ पे उन्होंने rear में 48MP का main camera प्रोवाइड किया जो यहाँ पे आता है F1.8 aperture के साथ 8MP का ultra wide camera 5MP का depth camera 5MP का macro camera और उसी के साथ selfie में आपको 20MP का camera देखने मिलता है so guys यहाँ पे अगर camera UI की बात करें तो यहाँ पे आपको macro mode हो गया slow motion super slow motion जैसे भी functionality उन्होंने include किये plus guys यहाँ पे आपको single take का भी feature उन्होंने यहाँ पे add किया है जहाँ पे आपका video यह 10 seconds तक record करता है और आप देख सकते हूं यहाँ पे आपको different different images slow motion videos fast motion videos या फिर black and white photos कई सा different different images capture के indoor lighting conditions में भी outdoor lighting conditions में भी और काफी high dynamic range के साथ यहाँ पे आपको images इसमें देखने मिलते है प्लस यहाँ पे हमने ultra wide angle में भी इसमें images capture किये और आप देख सकते हैं सारे images काफी बढ़िया तरीके से आ चुके प्लस यहाँ पे हमने macro mode में भी इसमें images capture किये तो guys overall जितने भ fc का भी function इसमें provide किया है plus guys यह first ऐसा samsung का m series phone है जिसमें आपको samsung galaxy pay का भी option उन्होंने include किया है and उसी के साथ बढ़ते है इसके security की तरफ तो यहाँ पे आपको nox security 3.7 उन्होंने provide किया है plus guys यहाँ पे आपको secure folder का भी option उन्होंने provide किया है जिसकी help से आप काफी बढ़िया वीडियो को देखना है तो i button में link मिल जाएगी and जी हाँ इस particular phone में आपको in display fingerprint scanner देखने मिलता है और यह जो particular fingerprint scanner यह भी काफी responsive था 0.3.4 seconds में आपका phone यहाँ पे unlock कर देता है उसी के साथ हम बढ़ते इसके battery की तरफ तो यहाँ पे आपको 5000 mh की battery उन्होंने provide किया है जो यहा on an average typical usage पे आपको देड़ से लेके दो दिन तक इसके battery life चलनी चाहिए अगर आप casual user हो अगर आप gaming purpose के लिए इसे use कर रहे हो तो एक दिन तक आपको इसके battery life चलने वाली है and finally हम बात करेंगे इसके speaker की तो यहाँ पे आपको down firing speaker इसमें देखने मिलता है single speaker उन्होंने provide किया है तो यहाँ पे मैं एक sample video play करूँगा जिसमें आप सुन सकते हो इसकी sound quality So guys overall काफी अच्छी sound quality आपको इस single speaker में देखने मलती है हलांकि dual speaker include किया होता तो better होता था और guys यह जो particular Samsung Galaxy M42 है यह Samsung का सबसे पहला budget 5G device है और प्लस यहाँ पे snapdragon 750G processor भी आपको देखने मलता है बात करेंगे इसके pricing की तो यहाँ पे हमारे पास जो variant है वो है 6G VRAM 120GB का variant जो आपको मिल जाएगा 21,999 रुपीज की price में और guys यहाँ पे additional discount की दोर पे 2,000 रुपीज का coupon code भी आपको मिलेगा तो guys यह device आप 20,000 रुपीज की price में भी यहाँ पे purchase कर सकते हो और अगर किसी को इस device को purchase करना है तो link में नीचे description box में drop कर दूँगा वहाँ पे जाके आप इसे purchase कर सकते हो so guys बस यही था आज का यह वीडियो I hope आपके वीडियो पसंदा होगा अगर आपके वीडियो पसंदा आते तो please इस वीडियो को like कीजिए और ऐसे ही tech related unboxing के लिए please subscribe कीजिए हमारे चानल को और दोस्तों और एक important बात please मरे facebook page और instagram page भी like कीजिए तो दोस्तों मिलते अगरे वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद